हलो फ्रेंड्स डेली ही टिप्स में आपका स्वागत है दोस्तों सिर्फ एक मिनिट में हटाएं सफेद कपड़ों का पीलापन, दाग धबे, पसीने की धबे, पसीने के बदबो सब चुटकियों में इसके लिए आप देखिए इस वीडियो में बताये जाने वाले जबरदस फ्रिक्स दोस्तों दाग चाहे चाय के हो, अनार के दानी का हो, कौफी का हो, लोहे के जंकी हो, या फिसने के कारण हुआ दाग हो जी हाँ दोस्तों, कई मार पसीना सूपने पर भी सफेद कपड़ों पर पीले दाग दिखने लगते हैं, ऐसे पसीने के रंग से नहीं, बल्कि उसमें मौझूद सौल त्यानी की नमक की वज़ा से होता है दोस्तों, ये हमारे कपड़ों के लुग को पूरी तरहा से खराब कर देते हैं, कपड़ों पर लगे जिदी दाग हमें काफी ज्यादा परिशान करते हैं, खासकर करके सफेद और फीके कपड़ों पर, जी हाँ दोस्तों, जिसके बाद हमें मجबुरन उन दाग लगे कपड कपड़े पर दाग लग जाए तो हमारा दिल बहुत ही दुपता है और जब हमारे किसी फेवरेट कपड़े पर दाग लग जाए तो घुसा भी बहुत आता है। लेकिन ये केमिकल वाले सर्फ सोड़ा कपड़े की रंगत को भी खराब कर देते हैं और साथ ही हमारे कपड़ों के रेशे को भी कमजोर बना देते हैं और ऐसे में जब हम इन कपड़ों को ड्राइ क्लीनिंग के लिए देते हैं तो इसका बिल भी बहुत ज्यादा आता है। लेकिन अब आप अपने कपड़ों को बिना ड्राइट लीनिंग को दिये और साथ ही बिना केमिकल वाले डिटर्जेंट का यूज किये बिना ही अपने कपड़ों से पसीने के दाग या फिर दूसरे दागों को आसानी से हटा सकते हैं वो भी घर पे और वो भी सस्ते में क्यूंकि दोस्तों आज किस वीडियो में मैं आपका बताऊंगी सफेद कपड़े पे लगे दाओ और पसीने के दागों से आसानी से शुटकारा पाने के लिए कुछ आसान फ्रिक्स वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस वीडियो के नीचे दिया गया सब्सक्राइब बटन है आप उस पर क्लिक कर दीजिए और साथी बल आइकान को भी क्लिक कर दें ताकि आपको हमारी सबी लेटेस वीडियो की अपडेट्स मिन सकें दोस्तों सबसे पहले मैं आपका बताऊंगी पसीने के दाव और पसीने के बद्बो को कपड़ों से दूर हटाने के उपाए सबसे पहला है एस्पिरिन जी हां दोस्तों आस्पिरिन भी पसीने के दाव और पसीने के बद्बो से दूर करन और aspirin cleaning solution को अपना काम करने दीचिए अब उस कपड़े की समाने धुलाए करें धुलाए के बाद आप देखेंगे की दाख गयाब हो गये हैं दूसरा उपाय है सिर्का जी हाँ दोस्तों पसीने के जिद्धी दाख को दूर करने के लिए भैतरीन है सिर्का बस आप कपड़े की पसीने के दाख वाली जगा पर थोड़ा से सिर्का डालिए और धोने से पहले उसे हलके से रगडिए और फिर कपड़े को दो डाली दाख ग बेहदी नुक्सा नायक हो सकता है यानि कि अगर आपके अंडराम्स काली पर रही है तो इसके लिए बैक्टीरिया और फंगस सांक्रमन ही कारण है इसलिए हमेशा दाग लगे कपड़ों को सुरज की दूप में सुखा लेना चाहिए और पसीने वाले कपड़ों को हमेशा जल्दी ही धोना चाहिए दोस्तों तीसरा उपा है नीम्बू बेकिंग सोड़ा या फे अमोनिया जी हाँ यदि आप चाहते हैं कि ड्राइ क्लीनर के महंगे बिलों से दो चाह हुए बिना ही पसीने की दागों को कपड़ों से दूर कर दें तो नीम्बू आपके लिए बहुत ही मददगार हो सकता है जी हाँ दोस्तों दोस्तों बस इसके लिए आप नीम्बू के रस को पानी में मिला कर कपड़ों को धोने से पहले दाग वाली जगा पर हलके से रग लिए और फिर देखें दाग कपड़े से चली जाएंगे इसके रावा आप अमोनिया को पानी में मिला कर दाग वाली जगा पर लगा कर कपड़ा दो सकते हैं इससे पसीने के ही नहीं बलकि खुन और मूत्र के दाग भी दूर हो चाहेंगे दोस्तों बेकिंग सोड़ा भी कपड़ों से दाग निकालने में आपकी बहुत ज़्यादा हल्प करता है बस आप इसके लिए बेकिंग सोड़ा का इस्तिमाल भी कर सकते हैं इसके लिए आप कपड़ों पर बेकिंग सोड़ा के पेस्ट को दाल कर अच्छे से थोड़ा सा रप कीचिए इससे कपड़ों से दाग हर जाएंगे दोस्तों आप मैं आपके बताऊंगी सफेद कपड़ों से दागों को हटाने के उपाए सबसे पहला है नीमबू जीहां दोस्तों नीमबू का रस हर तहा के दाग दबों के लिए असरदार होता है दाग पर नीमबू का रस निचोड़ कर इसे कुछ देर के लिए दूप में रग नीचिए कुछी देर में दाग आसानी से निकल चाहेगा दूसरा है टूथपेस जी हां दोस्तों अगर किसी कपड़े पर रंग लग गया हो तो आप उसके लिए टूथपेश का भी इस्तिमाल कर सकते हैं यह है प्रकार के दाग और रंग निकालने के लिए काफी आसान उपाय है इसके लिए कोई बिना जल वाला टूथपेश लीचिए और उसे कपड़े पर उस जगा पर लगाएं जहां पर रंग है अब इसे सूखने दें सूखने के बाद आप कपड़े को डिटरजेंट से साफ कर लीचिए दाग साफ हो जाएगा कपड़ों से रंग हटाने के लिए कौन स्टाज को दूद में अच्छे से मिक्स कर लीचिए अब इस पेस्ट को कपड़े पर लगाएं कुछ देर पेस्ट को कपड़ों पर लगाकर रखिए और उसके बाद ब्रश से कपड़ों को गिस दीचिए इसा करने से दाग अपने आप साफ हो जाएगा चोहता है अमोनिया और बेकिंग सुड़ा दोस्ता पानी में अमोनिया और बेकिंग सुड़ा को एक साफ मिला कर दाग वाले कपड़ों पर उसमें डौल दीचिए ये दाग को छुडाने में काफी मंददगार साबित होता है दोस्तों पांचवा है लिपस्टिक के दाग हटाने के लिए उपाए जी हाँ, कपड़े से लिपस्टिक के दाग हटाने के लिए आप उस पर रबिंग अलकोहॉल भी रगड का निकाल सकते हैं इससे लिपस्टिक के दाग आसानी से निकल जाएंगे दोस्तों अगर पीरियेट्स के दोरान अगर आपके कपड़ों पर रंग लगया हो या फे किसी तरहा की चोट की बज़ा से कपड़े पर खुन का दाग लगया हो ऐसे में आप उस पर नमक रगड का निकाल सकते हैं इससे दाग आसानी से चला जाएगा लेकिन दोस्तों याद रखें दाग ज्यादा पुराना हो जाए तो आपको दाग निकालने में मुश्किल हो सकती हैं इसलिए कोशिश करेंगी जब भी दाग लगे तो उसे तुरंत हटाया जाएं दोस्तों अगर आपके कपड़े पर पान का दाग लगया हो तो ऐसे में आप कपड़े को खटी दही आफे छांच में भीगोकर रग दीचे कुछ देर बाद दाग लगी जगा को हलके हाथों से मलिए ऐसा कनी से दाग हलके पर जाएंगे और एक दो बार इसी प्रतिया को कनी से कपड़े पर लगा दाग पूरी तरह से साफ हो जाएगा पेट्रोलियम जली को कपड़े के दाग पर रग दिए और पंदाब निर्टा के लिए ऐसे ही छोड़ दे आप चाहे तो शेविंग क्रीम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं इससे दाग दूर हो चाहेगा दोस्तों आप चाहे तो शेविंग क्रीम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं ये भी दाग हटाने के लिए बहुत ही मदद करता है दोस्तों पेन का दाग जी हाँ 30 मिनिट तक कपड़े को 6 पे भीगो कर रखने से दाग हचा आएगा इनके दोनों तरफ सफे टूथपिश लगाने से भी दाग मिच जाता है दाग वाले हिस्से पर सिर्का लगा कर रगणने से भी दाग हचाता है उबले हुए चावल या फिर उसके मान से भी इनके दागों को उठाया जा सकता है दोस्तों अगर आपके कपड़ों पर चाई या फिर कौफी का दाग लग गया हो तो ऐसे में आप दाग लगे कपड़ों को थोड़ी दिर के लिए आलू उबले हुए पानी में रख दीचिए ऐसा करने से चाई आफे कौफी के दाग मिच जाते हैं इसके साथी चाई कौफी के दाग पर थोड़ी दिर ग्लिसरिन लगा कर रखें फिर साबुन से दोलें दाग निकल जुआएगा तो फ्रेंड्स आज के अस वीडियो में मैंने आपको बताया सफेद कपड़ों पर से दाग धबे और पसीने के दागों को दूर करने के लिए कुछ आसान और जबरदस घरेलियो ट्रिक्स आप इन प्रिक्स को ज़रूर प्राई करें और अपने कपड़ों पर से दागों को चुटकियों में हटाएं और यह प्रेंट्स वीडियो गीव थम्स अप, कमेट आस इन दे कमेंट बोक्स और मेक शूर तो सब्सक्राइब तो देली हेल्टिप्स Friends, I will be back again with more new interesting topics Till then, take care, enjoy and keep watching our upcoming videos Thanks for watching, bye